हाय गाइस, आज हम लोग देखने वाले हैं कि React Native को किस तरीके से आप कनेक्ट करेंगे अपने Laravel Backend के साथ। यानी कि React Native में हम लोग एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाएंगे और उसको कनेक्ट करेंगे Laravel Backend के साथ। देखिए कि कैसे ये सारी चीज़ें होती हैं। इन सबको क्लोज़ कर देता हूँ मैं और सी ड्राइव में हूँ मैं। सी ड्राइव में एक नया फोल्डर क्रिएट करते हैं, हमारा मेन प्रोजेक्ट फोल्डर रहेगा। तो यहाँ पर मैं इसको लिखता हूँ Connect React Native Laravel. आप फोल्डर का नाम कुछ भी रख सकते हैं अपनी मर्जी से, बट मैं थोड़ा सा मीनिंगफुल रख रहा हूँ। ये रखा। अभी इसको हम लोग वी एस कोड में ओपन करेंगे तो open with V S code मैंने किया और ये हमारा वी एस कोड में ओपन हो गया project folder, main project folder. इसका कोई काम नहीं है, इसको मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ। हम लोग यहाँ पर सबसे पहले Laravel का काम करेंगे, यानी कि बैकएंड का काम करेंगे। हमारा मेन काम रहेगा इसमें एक एपीआई क्रिएट करना है। इसमें सिर्फ एक फीचर हम लोग देखेंगे जो कि होगा Database से डेटा रिट्रीव करवाना अपने React Native Android Application में। अगर एक फीचर भी हम लोग देख लेते हैं तो हमें समझ में आ जाएगा कि कनेक्ट कैसे करना होता है दोनों को। तो देखिए, सबसे पहले Laravel का प्रोजेक्ट हम लोग क्रिएट करेंगे। तो टर्मिनल यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और Laravel का प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए Laravel न्यू और हम लोग यहाँ पर लिखेंगे Laravel Backend. मैं इस अपने Laravel project का नाम रख रहा हूँ Laravel Backend. इसमें एंटर प्रेस किया, थोड़ा सा ये समय लेगा और हमारे लिए यहाँ पर एक फोल्डर स्ट्रक्चर Laravel का क्रिएट करके हमें दे देगा। देखिए Laravel का प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट हो चुका है। इसके अंदर में ये फोल्डर स्ट्रक्चर है, इसके अंदर हम लोग चलते हैं तो cd और Laravel इसके अंदर में आ गया। अब इसको हम लोग चाहें तो रन कर सकते हैं PHP artisan serve लिख कर एंटर प्रेस किया और इस पोर्ट पर हमारा ये रन होकर आपको दिखाई देगा। इसका जो डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट है वो हमें दिखाई देता है। इसको मैं दिखाऊँ आपको तो ये रिसोर्स के अंदर में व्यूज़ फोल्डर के अंदर में यहाँ पर आपको welcome dot blade dot P H P यहाँ पर दिखेगा। इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ पूरे को, इसका कोई काम नहीं है। इसमें सिंपल सा मैं आपको एक कोड लिख कर दिखाता हूँ। ये सिंपल सा HTML का कोड है, इसमें एच वन लिख देते हैं वेलकम वेलकम Laravel. इसको सेव करेंगे। सेव करने के बाद अगर आप इसको यहाँ पे पेज में देखेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे वेलकम Laravel दिखेगा। बट इससे हमारा कोई काम नहीं है। हमें यहाँ पर वेब में इसमें कोई कुछ भी नहीं करना, हमें जो भी करना वो Laravel API में करना है। तो उसके लिए हम लोग API बनाएंगे, मतलब हम लोग अपना API बनाएंगे। तो इस फाइल में हमें कुछ भी नहीं करना, इसको क्लोज़ कर देते हैं और हमारा API बनाना। तो API बनाने के का क्या मकसद है? मकसद ये है कि हमारा डेटा रहेगा Database में। यहाँ पर हम लोग MySQL use करेंगे Database, उसको हमें कॉन्फ़िगरेशन करने की भी आवश्यकता पड़ेगी। Database हमारा जो भी डेटा रहेगा उसको हमें रिट्रीव करवाना है अपने React Native Application में। तो सबसे पहला काम Database को कॉन्फ़िग करना। डॉट ई एन वी फाइल यहाँ पर जाएंगे आप, यहाँ पर आपको दिखाई देगा डी बी कनेक्शन हमारा MySQL है, तो MySQL ही हम लोग यूज़ करने वाले हैं। डी बी होस्ट डिफ़ॉल्ट यही रहेगा, पोर्ट होस्ट पोर्ट हमारा यही रहेगा। Database का नाम जो भी आप रखें आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा, तो मैं यही नाम रख दूंगा Database क्रिएट करते वक्त, तो मैं यहाँ चेंज करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। उसी तरीके से यूज़र नेम हमारा रूट रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट, पासवर्ड हमारा कुछ भी नहीं है तो ये खाली रहेगा। इसलिए हम लोग Database क्रिएट करते हैं। उसके लिए हमें ओपन करना पड़ेगा X A M P P, because हम हमें अपाचे Server और MySQL यहाँ से रन करना है। उसके बाद ब्राउज़र में जाइए, और लोकल होस्ट लिखकर एंटर प्रेस कीजिए। फिर आपको यहाँ से PHP my admin में क्लिक करना है। देन हमें एक नया Database क्रिएट करना है, उसके लिए हम लोग यहाँ न्यू में क्रिएट कर क्लिक करेंगे। Database का नाम क्या रखेंगे, Laravel Backend, और यहाँ से UTF-8 select कर लेता हूँ मैं और क्रिएट में क्लिक करते हैं। Database हमारा देखिए क्लिक क्रिएट हो गया, कोई भी टेबल नहीं, टेबल हम लोग कोडिंग से क्रिएट करेंगे। जो भी Database का नाम आप यहाँ रखते हैं वही आपको नाम यहाँ पर भी यहाँ पर मेंशन करना होता है। हमने दोनों जगह नाम सेम सेम रखा हुआ है तो कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। Database का कॉन्फ़िगरेशन हमारे यहाँ से ख़त्म हो जाता है। Database हमने बना लिया, अब हमें टेबल बनाना है। तो टेबल बनाने के लिए यहाँ पर आपको Migration File क्रिएट करना पड़ेगा, फिर उसके लिए एक मॉडल बनाना पड़ेगा जिससे Migration File और मॉडल हमारा कनेक्ट रहेगा। देन उस मॉडल का यूज़ करके हम लोग अपना Controller में डेटा फेच करने का काम करेंगे। फिर उस Controller के लिए एक Route बनाएंगे, API Route बनाएंगे, फिर हमारा काम खत्म हो जाएगा Laravel. तो चलिए सर चीज़ें करते हैं। हमें आवश्यकता पड़ने वाली है Migration File की, मॉडल की, Controller की। तो ये तीन फाइल हमें क्रिएट करने की आवश्यकता है। कैसे क्रिएट करते हैं देखिए, पहले Server स्टॉप कर देते हैं और यहाँ पर लिखना है PHP artisan make model और मॉडल का नाम स्टूडेंट, और इसके साथ ही मुझे क्रिएट करना है M, M for migration और C, C for controller, तो MC मैंने लिख दिया और एंटर प्रेस करते हैं। जैसे एंटर प्रेस करेंगे देखिए मॉडल हमारा क्रिएट हो चुका है, Migration File हमारा क्रिएट हो रहा है और Controller भी हमारा क्रिएट हो गया। चलिए सारी चीज़ हमारी क्रिएट हो गई। CLS करते हैं और PHP artisan serve लिख के इसको रन कर लेते हैं। तो Server हमारा फिर से रन कर रहा है। अभी हमें यहाँ पर आना, क्या क्या फाइल हमारा क्रिएट हुआ है मैं आपको दिखाता हूँ। और आप Database में जाएंगे यहाँ से माइग्रेशंस में और यहाँ पर ये वाला सबसे नीचे वाला फाइल, तो ये हमारा Create Student Table, ये हमारा Migration File है टेबल के लिए जो कि अभी क्रिएट हुआ है। इसके साथ ही हमारा एक फाइल क्रिएट हुआ है ऐप फोल्डर के अंदर में, मॉडल्स फोल्डर के अंदर में स्टूडेंट डॉट PHP हमारा मॉडल फाइल है। इसके बाद हमें Controller मिलेगा ऐप फोल्डर के अंदर, HTTP folder के अंदर, कंट्रोलर्स फोल्डर के अंदर में स्टूडेंट Controller नाम से ये वाला Controller फाइल। और जो Route हमें बनाना है वह हमें रूट्स के अंदर मिलेगा। रूट्स के अंदर में API dot PHP, यहाँ पर हमें अपना Route डिफाइन करना होता है। एक web डॉट PHP होता है, यहाँ पर आप तब बनाएंगे जब आपको वेब बनाना हो, वेब के लिए बनाना, बट हमें यहाँ API बनाना है तो उस केस में हमें API dot PHP में ही अपना सारा काम करना है, यानी कि रूट्स हमारे यहीं पर बनेंगे। तो ये जो है पूरा का पूरा मैं इसको बाद में देखेंगे जब Route की बात करेंगे तब। फिलहाल के लिए हमें क्या करना है, पहले टेबल बनाना सीखना है। तो टेबल कैसे बनाते हैं वो देखिए, तो टेबल हमारा बन जाएगा, हमें बस कॉलम्स यहाँ पर डिफाइन करने होते हैं। तो स्टूडेंट्स नाम का हमारा टेबल बनेगा, जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है इसी नाम का हमारा टेबल क्रिएट होने वाला है। क्या क्या हमारा कॉलम रहेगा इसमें, एक आईडी नाम का कॉलम रहेगा, दूसरा STU नाम का कॉलम रहेगा जिसका डेटा टाइप हमने स्ट्रिंग रखा हुआ है। उसी तरीके से एक और रहेगा जिसका हम लोग नाम चेंज कर देंगे, सिर्फ इसका नाम रहेगा ईमेल और ये स्ट्रिंग टाइप का रहेगा। तो बस एक आईडी बन जाएगा, स्टूडेंट्स नाम का हमारा टेबल बनेगा जिसका पहला कॉलम आईडी रहेगा, दूसरा STU name, तीसरा ईमेल, और टाइम स्टाम्प से दो कॉलम बनते हैं, एक क्रिएटेड एट और अपडेटेड एट, दो। तो ये सारी चीज़ें हमें अभी देखने को मिलेगी। तो अभी हम लोग इसमें क्या करेंगे कि हमें इसको माइग्रेट करना पड़ेगा। तो Server को स्टॉप करते हैं और यहाँ पर PHP artisan migrate इस तरीके से लिखिए, एंटर प्रेस कीजिए, सारे Migration file को माइग्रेट करेगा और हमारे लिए जितने भी Migration File थे यहाँ पर सभी को माइग्रेट करता है, तो बहुत सारा टेबल हमें देखने को मिलेगा, बट हमारा काम का सिर्फ स्टूडेंट टेबल रहेगा। तो इसको अगर आप रीलोड करेंगे, देखिए हमारा जो Laravel Backend का Database था उसमें बहुत सारे टेबल आ गए हैं, बट हमारा काम का सिर्फ स्टूडेंट्स टेबल है यहाँ पर। इसमें कॉलम देखेंगे, आईडी मिलेगा, एस टी यू नेम मिलेगा, ईमेल मिलेगा, created at and updated at ये मिलेगा। तो चलिए इसमें हम लोग डेटा इंसर्ट करते हैं। डेटा इंसर्ट यहीं से कर देते हैं। तो इंसर्ट, इस माफ़ कीजिएगा, इंसर्ट पे मुझे क्लिक करना है। इंसर्ट पे क्लिक किया और यहाँ से एस टी यू नेम में सोनम और सोनम की ईमेल आईडी sonam at gmail dot com लिख दिया। बाकी सब ब्लैंक रहने देते हैं। फिर एक और यहाँ इंसर्ट करते हैं राहुल, और यहाँ पर Rahul at Gmail dot com और फाइनली गो में क्लिक कीजिए और यहाँ पर ब्राउज में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको दो डेटा इंसर्ट होकर मिलेगा स्टूडेंट्स टेबल में। तो स्टूडेंट्स टेबल में डेटा आ गया। अब इसी डेटा को बस हमें एपीआई में यहाँ पर लगाना है। कैसे करेंगे, मतलब एपीआई में डेटा फेच करवाना है। कैसे करेंगे, एपीआई के थ्रू करवाना है। कैसे करेंगे, देखिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो हमारा Migration File इसका कोई काम नहीं, इसको क्लोज कर देते हैं। और मॉडल में हमें कुछ खास करने की आवश्यकता नहीं, तो इसको भी आप क्लोज कर सकते हैं। हमें Controller में अपना काम करना है। Controller में क्या काम करना है, Controller में हमने जो अभी टेबल बनाया है, ये वाला टेबल, उस टेबल में जो भी डेटा है, ये डेटा मुझे अपने Controller में दिखाने का कोड लिखना है। तो वो आप करेंगे मॉडल का यूज़ करके, क्योंकि मॉडल और Migration File यानी कि मॉडल और टेबल आपका कनेक्ट रहता है, तो मॉडल से आप उसको, उसके मेथड्स को कॉल कर सकते हैं जो कि आपका डेटा निकाल के आपको देगा। तो मॉडल का यूज़ करें तो मॉडल को पहले इंपोर्ट कर लेते हैं। तो यूज़ लिखना है ऐप, देन मॉडल्स फोल्डर के अंदर में स्टूडेंट नाम का हमारा एक फाइल है, उसको मैंने इंपोर्ट कर लिया। ठीक है, सेमीकोलन दे देते हैं, इंपोर्ट कर लिया। अब इस क्लास के अंदर में एक हम लोग अपना बनाएंगे फंक्शन, पब्लिक फंक्शन इंडेक्स इसका नाम रखता हूँ मैं, और यहाँ पर सिंपली डेटा ये रिटर्न करेगा। जो हमारा मॉडल है वह, उसमें क्या करो, ऑल मेथड लगा दो। ये क्या करेगा, ये ऑल मेथड क्या करता है, इस मॉडल में जो भी डेटा होगा यानी कि हमारे टेबल में जो भी डेटा होगा उसको रिटर्न कर देगा। तो ये एग्जीक्यूट कब होगा, इसी, इसको एग्जीक्यूट करवाने के लिए हमें Route लिखना पड़ेगा। तो A P I dot P H P में आइए यहाँ पर और Route लिखे। तो ये जो है इसको मैं हटा देता हूँ। ऑथेंटिकेशन चाहिए नहीं तो ये भी हमें आवश्यकता नहीं है अभी के लिए, इसको मैं हटा दिया, ये हमारा रहेगा। हमें पहले Controller को इंपोर्ट करना पड़ेगा, बिकॉज हमें अगर Controller के इस मेथड को यहाँ पर यूज़ करना है यहाँ पर, तो हमें Controller को इंपोर्ट करना पड़ेगा। Controller को मैंने इंपोर्ट कर लिया और यहाँ पर हम लोग अपना Route लिखेंगे। तो Route लिखने के लिए Route लिखिए, गेट मेथड यहाँ लगाएंगे हम लोग, और हमारा पाथ क्या होगा, स्टूडेंट, देन यहाँ पर हम लोग स्टूडेंट Controller कॉलन कॉलन क्लास, और हमारा कौन सा मेथड चलना चाहिए, इंडेक्स, तो हमने इंडेक्स लिख दिया। बस सेमीकोलन दे दीजिए, इसको सेव कर दीजिए। तो देखते हैं कि क्या एरर, इसमें एक एरर दिख रहा है मुझे, ये एरर यहाँ पर सेमीकोलन नहीं दिया है, इसको सेव कर देते हैं। ठीक है, अभी क्या होगा, अभी अगर कोई स्लैश स्टूडेंट पे हिट करेगा, इसमें एपीआई अपेंड रहता तो एपीआई स्लैश स्टूडेंट पे कोई हिट करेगा तो इस Controller का इंडेक्स मेथड चलेगा, यानी कि ये वाला मेथड चलेगा। और ये मेथड क्या करेगा, मॉडल, इस मॉडल में सारा डेटा निकाल के रिटर्न करेगा, यानी कि जो भी टेबल में हमारा डेटा रहेगा वह रिटर्न करके हमें दिखा देगा। इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद Server हमें पहले रन करना पड़ेगा, P H P artisan serve enter press किया और हमें इसमें जाना है, यहाँ पर इस पे नहीं, हमें इसमें slash A P I slash student पे हिट करना है। जैसे हिट करेंगे देखिए डेटा हमें यहाँ पर दिखाई देता है। तो ए पी आई हमारा बन के तैयार है Laravel का। अब बस इसका ये जो डेटा ये हमें React Native एप्लीकेशन पे दिखाने का काम करना है। फिर हम लोग समझेंगे कि हमारा दोनों यानी कि React Native का एप्लीकेशन और Laravel दोनों कनेक्ट हो गया। तो वह कैसे करते हैं, देखिए Laravel को एक टर्मिनल में रन होने देते हैं, बिकॉज ये रन रहेगा तभी हमारा एपीआई में हिट हो पाएगा। इसका कोई काम नहीं, इसको क्लोज कर दें, इसको भी क्लोज कर देते हैं। और हमारा अब काम होगा React Native के एंड्रॉयड एप्लीकेशन में। कैसे होता है वह सारी चीज़ें देखिए। एक नया टर्मिनल ओपन कर दे हैं, नया टर्मिनल मैंने ओपन किया यहाँ से, और हम लोग React Native का एक एप्लीकेशन यहाँ पर क्रिएट करेंगे। उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे एक्सपो। एक्सपो का देख लीजिए मेरे सिस्टम में एक्सपो इंस्टॉल है। एक्सपो वर्जन देखिए फोर पॉइंट थर्टीन हमारे इंस्टॉल है। तो मैं एक्सपो का यूज़ करूँगा, एक्सपो I N I T और रिएक्ट, React Native App में इसका नाम रख रहा हूँ इस एप्लीकेशन का, यानी कि इस प्रोजेक्ट का। इंटर प्रेस करते हैं, ये हमें पूछेगा कि कौन सा टेम्पलेट आपको यूज़ करना है। मुझे टेम्पलेट यूज़ करना है ये ब्लैंक वाला जो ऊपर आपको दिख रहा है, इसी में तो आप सिंपली आप इंटर प्रेस कीजिए और इसी टेम्पलेट के साथ आपका प्रोजेक्ट क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। इंटरनेट, इंटरनेट आपका कनेक्ट रहना चाहिए बिकॉज ये कुछ डिपेंडेंसीज इंस्टॉल करता है इसी वजह से। और हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर देखिए यहाँ पर क्रिएट हो चुका है और धीरे धीरे ये हमारे प्रोजेक्ट में पूरा क्रिएट करके दे देगा। थोड़ा सा वेट करते हैं, इसको क्रिएट होने देते हैं। चलिए प्रोजेक्ट हमारा React Native का क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर फोल्डर स्ट्रक्चर देख सकते हैं, इसके अंदर चलते हैं C D React Native app और इस प्रोजेक्ट को रन करेंगे। रन करने से पहले इसमें चूंकि हम लोग एपीआई हिट करने वाले हैं, ये हमारा बेसिक सा इसका कोड है। एपीआई हिट करने वाला तो हमें Axios की आवश्यकता पड़ेगी। आप फेच भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर Axios यूज़ करने वाला हूँ और Axios हमारा इंस्टॉल नहीं, आप देख सकते हैं पैकेज रोटेशन फाइल में जाकर यहाँ पर डिपेंडेंसीज में कहीं भी Axios आपको मिलेगा नहीं। तो Axios हम इंस्टॉल करेंगे बिकॉज हमें एपीआई में हिट करना है इसी वजह से, एपीआई में रिक्वेस्ट सेंड करना है इसी वजह से। तो यहाँ पर एन पी एम आई और Axios लिख दीजिए, इंटर प्रेस कीजिए, ये आपका इंस्टॉल करके आपको दे देगा Axios। इंस्टॉल होने देते हैं इसको भी। देखिए इंस्टॉल हो गया। आप यहाँ पर पैकेज फाइल में वापस से जाइए, देखिए Axios हमारा इंस्टॉल हो चुका है। ओके जी, तो हमारा ये सब इंस्टॉल। अब हमें सर, अब हमें Server रन करना है और ये जो हमारा React Native का एप्लीकेशन है, जो कि एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन अभी फ़िलहाल के लिए है, उसको हम लोग एंड्रॉयड एमुलेटर में रन करेंगे। तो एंड्रॉयड एमुलेटर पहले ओपन कर लेते हैं। एंड्रॉयड एमुलेटर ओपन करने के लिए हम लोग हेल्प लेंगे एंड्रॉयड स्टूडियो का। तो एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन करते हैं। एंड्रॉयड स्टूडियो में ओपन कर रहा हूँ, इसका कोई खास काम नहीं है, सिर्फ एमुलेटर को ऑन करने का काम है बस। यहाँ से टूल्स में जाना है, टूल्स से एवीडी मैनेजर, तो यहाँ पर ये हमारा एमुलेटर, इसमें प्ले बटन में क्लिक कीजिए, ये हमें एंड्रॉयड का एमुलेटर क्रिएट करके मतलब ओपन करके रन करके दे देगा। बाकी इन दोनों को नीचे को क्लोज कर दिया, यानी कि हमें क्लोज कर देना है एंड्रॉयड स्टूडियो को। बस एमुलेटर हमारा ओपन है, इसका पावर ऑन कर लेते हैं। कोई ऐप होगा तो इसको यहाँ से रन कर रिमूव कर देना है, कोई ऐप नहीं है। अब इस पर मुझे रन करना है ये वाला जो हमारा प्रोजेक्ट है डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट के साथ मिल रहा है इसको। इसके लिए हम लोग यहाँ पर एन पी एम स्टार्ट लिखकर इंटर प्रेस करेंगे। ये हमारा यहाँ पर ओपन हुआ कुछ इस तरीके से, और हमें यहाँ पर क्लिक करना है run on Android device emulator. यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये अटेम्प्ट करेगा, ओपन करेगा सिमुलेटर यानी कि इसको, और यहाँ पर हमें हमारा प्रोजेक्ट रन करके दे देगा। देखिए हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पर रन हो गया। अब मैं इसको थोड़ा सा एडिट करके दिखाता हूँ। ये जो हमको दिखाई दे रहा है ये टेक्स्ट, ये मैं चेंज कर देता हूँ यहाँ से, आपको ऐसा कोई लिखा हुआ दिखाई तो नहीं देगा, लेकिन आप इसको समझ सकते हैं। ये मैं React Native लिख देता हूँ, इसको सेव करेंगे। ये बहुत बड़ा था, अभी छोटा हो गया होगा। आप यहाँ पर देखेंगे इसको, ये छोटा आपको दिखाई देगा, तो इसका मतलब यह चेंज हो गया। तो यहाँ पर जो कुछ भी लिखेंगे वो आपको यहाँ पर मोबाइल स्क्रीन में यहाँ पर देखने को मिलेगा। बट ये हमारा काम बाद में आएगा। पहले हमें क्या करना है, हमें अपने एपीआई में Laravel API जो हमने बनाया उस पर हिट करना है, डेटा लेकर आना है, फिर उस डेटा को यहाँ पर दिखाने का काम करना है। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक स्टेट बनाने की, जिस पे हम लोग अपना एपीआई से आया हुआ डेटा रखेंगे। फिर यूज़ इफेक्ट की हमें आवश्यकता पड़ने वाली है और Axios की आवश्यकता पड़ने वाली है, बिकॉज हम लोग करने वाले हैं एपीआई में हिट। तो ये सारी चीज़ें मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। देखिए मैंने इंपोर्ट कर लिया use state, use effect hook और Axios को भी मैंने इंपोर्ट कर लिया हुआ है। अब सिंपली यहाँ पर हम लोग अपना स्टेट क्रिएट करेंगे। तो स्टेट क्रिएट करने के लिए यूज़ स्टेट लिखते हैं। स्टेट हमारा क्रिएट हो जाएगा। यहाँ से स्टूडेंट स्टूडेंट्स लिख दिया मैंने, और यहाँ पर इसमें ये फंक्शन है तो इसमें हम लोग एस को कैपिटल कर देते हैं। यहाँ पर इनिशियली ये हमारा एक एम्प्टी एरे रहेगा। हो गया ये काम। अभी हमें यूज़ इफेक्ट यहाँ पर यूज़ करना है, यूज़ इफेक्ट, और यहाँ पर हमारा कुछ ये इस तरीके से एरो फंक्शन लगाएंगे हम लोग यहाँ पर। और यहाँ पर क्या कर दिया मैंने, यहाँ पर एम्प्टी एरे दे देते हैं, और यहाँ पर हम लोग अपना हिट करने का काम करेंगे यानी कि एपीआई में। तो ए सिंक फंक्शन यहाँ मुझे बनाना है, फंक्शन कीवर्ड लिख कर मैं बना रहा हूँ, आप एरो फंक्शन भी बना सकते हैं। इसका नाम रखते हैं गेट ऑल स्टूडेंट स्टूडेंट, और यहाँ पर मैंने हिट करना, तो ट्राई कैच यूज़ करेंगे ताकि कोई एक्सेप्शन अकर हो तो उसका हमें जानकारी थोड़ा सा मिल जाए, इसीलिए अभी यहाँ पर आते हैं और एक कॉन्स्ट वेरिएबल बनाते हैं, इसमें स्टूडेंट्स ही मैंने इसका नाम रखना, आप कोई भी नाम रख सकते हैं अलग सा। अवेट और Axios का यूज़ करेंगे एपीआई में हिट करने के लिए। गेट रिक्वेस्ट करेंगे बिकॉज सिर्फ हमें डेटा चाहिए। अगर डेटा भेजना हो तो हमें अपने मोबाइल से बैकएंड में यानी कि Laravel में, तो हम लोग यूज़ करते हैं पोस्ट मेथड का यहाँ पर, बट फिलहाल के लिए गेट से हमारा काम हो जाएगा। और हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे किस एपीआई में, इस एपीआई के यूआरएल में, यानी कि यहाँ पर इसको कॉपी कर लीजिए, कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट। तो Axios क्या करेगा, गेट रिक्वेस्ट करेगा इस रूट पे, इससे हमें रिटर्न मिल जाएगा जो कुछ भी डेटा होगा वह स्टूडेंट्स में। और स्टूडेंट को हम लोग सिंपली यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए कंसोल करके देख लेते हैं कि ये हमारा आता है या नहीं। तो स्टूडेंट्स डॉट डेटा में हमारा एक्चुअल डेटा रहेगा, तो हम लोग इसको ऐसे लिखते हैं और हम लोग इसको अपने स्टेट में डाल भी सकते हैं कुछ इस तरीके से, सेट स्टूडेंट्स करके स्टूडेंट्स डॉट डेटा लिख दिया, इसको सेव कर दिया। ठीक है, तो ये अभी हमारा क्या होगा, अगर हम लोग इस फंक्शन को कॉल करवा देते हैं यूज़ इफेक्ट के अंदर बस, बट इस फंक्शन के बाहर यहाँ पर अगर हम लोग कॉल करवाएंगे इसको, तो ये रिक्वेस्ट सेंड करेगा इस रूट पे, स्टूडेंट्स में हमारा डेटा चलाएगा और स्टूडेंट्स डॉट डेटा करने पे हमें कंसोल में यानी कि यहाँ पर टर्मिनल में दिखना चाहिए डेटा, और साथ में अगर डेटा आता है तो ये हमारा सेट भी हो जाएगा इस स्टेट में। फिर इस स्टेट को हम लोग यहाँ पर फ्लैट लिस्ट को यूज़ करके शो करवा देंगे, सारा डेटा हमें दिखने लगेगा हमारे मोबाइल ऐप पे। और फिलहाल के लिए देखते हैं कि कंसोल में ये आता है या नहीं। कंट्रोल एस करके मैंने सेव किया इसको। सेव करने के बाद देखिए अभी तो इसमें कुछ भी हमें दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए ऐप को रिलोड कर दें एक बार। एक्चुअली मुझे यहाँ पर ये कोई एरर आया, इसको देखने के लिए हम लोग यहाँ पर इसको कैच कर लेते हैं एरर, और अभी सेव करते हैं। सेव करने के बाद देखिए अभी एरर आ गया, यहीं पर दिख रहा है कि एक एरर है। ये कह रहा है नेटवर्क एरर। नेटवर्क एरर अगर आपको मिलता है इस तरीके से एपीआई में, तो एक बार आप इसको ज़रूर चेक कीजिए कि आपका ये जो रूट है सही है या नहीं। देखिए जब आप एंड्रॉयड इम्यूलेटर से एपीआई में हिट करते हैं तो उस केस में ये जो आपका आईपी होता है ये चेंज हो जाता है। ये आपका लोकल होस्ट का आईपी है, बट अभी इम्यूलेटर इम्यूलेटर के टाइम पे ये आपका चेंज हो जाएगा। इसको कुछ चेंज करके करना पड़ेगा ten dot zero dot two dot two, तो ये आपको लिखना पड़ेगा। अभी इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद अभी देखेंगे हम लोग यहाँ पर टर्मिनल में नीचे करते हैं, देखिए हमें डेटा दिखाई देता है। तो सोनम का डेटा दिखाई दे रहा है और डेटा दिखाई दे रहा है हमें राहुल का। तो डेटा तो हमें यहाँ पर मिल गया। अब चूँकि डेटा मिल गया, यहाँ पर कंसोल हो रहा है, तो ये हमारे स्टेट में भी डेटा सेट हो गया होगा। बस अब इस स्टेट से हमें डेटा निकालना है और हमें दिखा देना है अपने स्क्रीन पर, एंड्रॉयड मोबाइल ऐप स्क्रीन पर, यानी कि यहाँ पर। चलिए इसको कैसे करते हैं दिखाता हूँ मैं। इसको करने के लिए हम लोग यहाँ पर फ्लैट लिस्ट का यूज़ करेंगे। तो पहले फ्लैट लिस्ट को इंपोर्ट कर लेते हैं और यहाँ पर इसका हम लोग यहाँ यूज़ करेंगे। तो ये टेक्स्ट ये ऐसे ना लिखकर इसको मैं ऐसे करता हूँ रिमूव, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे फ्लैट लिस्ट, ये लिखा, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे डेटा, और यहाँ पर इसका पहला प्रॉपर्टी होता है, मतलब प्रॉप्स होता है डेटा। यहाँ पर डेटा पर लिखना पड़ता है कि कहाँ आपका सारा डेटा है। तो मेरे पास स्टूडेंट्स में सारा डेटा है, ये मेरा स्टेट है उसी पर है। उसके बाद आपको रेंडर आइटम लिखना है। रेंडर आइटम में आप एक कॉल बैक यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, ये मेरा हो जाएगा एरे, देन यहाँ पर टेक्स्ट, ये इस तरीके से टेक्स्ट, और फिर आगे देखेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए देखिए यहाँ पर अगर हम लोग सिंपली आइटम लिखें तो इसमें जो स्टूडेंट्स में जो आइटम है वो एक पूरा का पूरा आइटम चलाएगा और एक पूरे आइटम में ये सारी चीज़ें। तो हमें इसको डीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा इसको, तो फिर हमें एक एक ऑब्जेक्ट मिलेगा। तो मैं इसको डीस्ट्रक्चर कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, कर ली ओपन कर ली क्लोज देकर। अब यहाँ पर हम लोग एक एक करके अपना डेटा निकाल सकते हैं। उसके लिए हमें लिखना पड़ेगा item dot S T U name, S T U name, इससे हमारा निकल आएगा नाम। उसके बाद आइटम डॉट ईमेल से ईमेल हमारा निकल के आ जाएगा। और I believe हमारा सब कुछ इससे काम हो जाना चाहिए। अभी हम लोग देखते हैं कि सेव किया मैंने इसको। सेव करने के बाद जब हम लोग यहाँ पर देखेंगे, देखिए हमें यहाँ पर नाम और ईमेल दोनों का दिखाई देता है, बट बहुत ही छोटा दिखाई दे रहा है, आप लोगों को दिखाई में भी दे ही नहीं रहा होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं, थोड़ा सा स्टाइल लगाते हैं इसमें, टेक्स्ट में स्टाइल, और इसमें लगाएंगे टेक्स्ट स्टाइल। फॉन्ट साइज ही बड़ा कर देता हूँ मैं, फॉन्ट साइज़, और साथ में पैडिंग भी मैंने दे दिया। मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद यहाँ पर देखिए बड़ा होकर आपको दिखाई देगा, तो सोनम का नाम, उसकी ईमेल, राहुल का नाम, उसकी ईमेल आपको दिखाई दे रही है। तो Laravel में जो डेटा था वो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा React Native का एप्लीकेशन Laravel Backend से कनेक्ट हो गया है। अब अगर कोई Laravel Backend में कोई डेटा इंसर्ट करता है नया, या फिर डिलीट करता है, या फिर जो भी करेगा अपडेट एडिट जो भी, वह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फिलहाल के लिए हमने सिर्फ रिट्रीव यानी कि डेटा दिखने का, रीड करने का फीचर इसमें लगाया हुआ है, अपडेट डिलीट का नहीं लगाया हुआ है। तो सिर्फ यही काम कर, यानी कि कोई अगर नया डेटा इंसर्ट होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ मैं जाता हूँ, एक नया डेटा इंसर्ट करता हूँ, ये मैं Laravel में कर रहा हूँ, ठीक है, चाहे कोडिंग के थ्रू आप कर रहे हो इंसर्ट, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पर आकर करें, लेकिन कर आप Laravel में रहे हैं, Database में कर रहे हैं। तो सोनम नहीं, सोनम का नाम तो एक बार आ चुका है, सुमित लिख देता हूँ, सुमित लिखा, और यहाँ पर Sumit at Gmail dot com ये, और इसको इंसर्ट करते हैं, गो में क्लिक करते हैं, देखिए ये हमारा इंसर्ट हो गया। एक नया डेटा आपको यहाँ पर देखने को मिला सुमित। ए पी आई हिट करेंगे तो यहाँ पर तो आपको मिलेगा ही सुमित का डेटा, बिकॉज ये तो Laravel का ही पार्ट है। इसके साथ ही साथ आपको आपके इस मोबाइल ऐप में भी अब आपको नया डेटा देखने को मिलेगा। आपने अपडेट किया है, मतलब इंसर्ट किया है कहाँ, अपने बैकएंड में Laravel में, बट उसका असर आपको अपने मोबाइल ऐप में देखने को मिलेगा। कब, जब इसको रीलोड करेंगे तब। तो रीलोड करने के लिए कंट्रोल एम प्रेस कीजिए, आपको इस तरीके से एक मेन्यू दिखाई देगा, इसमें रीलोड में क्लिक करेंगे तो ये आपका रीलोड होगा और आपको यहाँ पर सोनम का, राहुल का और सुमित का नया डेटा देखने को मिल जाएगा। और यहाँ टर्मिनल में भी सुमित का नया डेटा देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप अपने React Native Android Application को कनेक्ट कर सकते हैं Laravel Backend से। उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।